दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज बहुत ही खास वीडियो हमने बनाने का प्रयास किया है और आपके हर क्षेत्र में हर वैकेंसी में ये काम आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखना, आपको बहुत लाभ होगा। और हमारे को टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, वहाँ जाके हमें टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करें। साथ ही हमारे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और चैनल के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो जो हमने बहुत सारे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं उन्हें देखें एवं उन पर कमेंट करें। दोस्तों reet level one एवं reet level two की एस एस टी व पर्यावरण अध्ययन की क्लासेस के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, आप वहां जाके उन्हें देख सकते हैं। उसके अलावा फर्स्ट ग्रेड दो हज़ार अठारह की भी हमने क्लासें ली है, हिस्ट्री की भी ली है और पहले पेपर की ली है, उन्हें भी आप देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। इसके अलावा reet level one व reet level two की जो साइकोलॉजी की क्लासेस हैं वह साइकोलॉजी के एम सी क्यू हैं, उसके बारे में हम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप वहां देख सकते हैं। दोस्तों आज का जो महत्वपूर्ण अपना बिंदु रहेगा वो रहेगा एम सी क्यू, कि एम सी क्यू आखिर है कहाँ। स्टडी विद सियोल सर अपने इस चैनल पे आपको इसके संपूर्ण जानकारी मिलेगी एम सी क्यू क्या है। उससे पहले हम थोड़ी बहुत चीज़ें देख लेते हैं। आज हम जो जो महत्वपूर्ण बात करेंगे, एम सी क्यू क्या है, किसी भी परीक्षा में क्यों महत्वपूर्ण है, एम सी क्यू से सफलता की संभावना कितने प्रतिशत बढ़ जाती है, I S व आर एस की तैयारी करने वाले क्यों एवं कितने एम सी क्यू पढ़ते हैं, R P S C first grade एवं रीट दो हज़ार उन्नीस में इसका क्या महत्व रहने वाला है, कहाँ से वह कितने एम सी क्यू पढ़ें। तो दोस्तों इन सब बिंदुओं पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एम सी क्यू है क्या। तो दोस्तों एम सी क्यू का अर्थ होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहु विकल्प विकल्प जो बहु विकल्प वाले प्रश्न होते हैं उनको हम एम सी क्यू कहते हैं। दोस्तों कैसे होते हैं उनका मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों जो हमने ये वीडियो अपलोड किया था दो तीन दिन पहले, उसका ही मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये पेपर आया हुआ है R P S C school lecturer का, तो इस पेपर को जो हमने अपलोड किया है उसमें हमने ऐसे प्रश्न पूछा है, शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक की सहायता करता है, तो स्वयं को जानने में, छात्रों को जानने में, कक्षा की समस्याओं को जानने में या उपरोक्त सभी। तो ये जो चार विकल्प है यही बहुविकल्प विकल्प हो गए। एक से अधिक विकल्प जो हो गए वो बहुविकल्प हो गए, इन्हें ही एम सी क्यू कहते हैं। इस प्रकार हम अलग अलग प्रश्न देखते हैं तो अलग अलग प्रश्नों के अलग अलग बहुविकल्प होते हैं। तो ये होते हैं बहुविकल्प, तो इन्हें एम सी क्यू बोलते हैं। मैंने जो वीडियो बनाया था पहले रीट का, उसमें सबसे ज़्यादा ये प्रश्न पूछा गया था कि एम सी क्यू होता क्या है।
तो उसका उत्तर मैंने दे दिया। अब यह है कि मैथ किसी भी परीक्षा में क्यों है महत्वपूर्ण। तो दोस्तों किसी भी परीक्षा के अंदर जो वर्तमान पैटर्न है वो मल्टी चॉइस क्वेश्चन का ही है, यानी बहुविकल्प वाली क्वेश्चन का ही है। और आप कोई भी पेपर देंगे तो उसके अंदर आपको एम सी क्यू वाले प्रश्न ही मिलेंगे, यानी बहुविकल्प वाले प्रश्न ही मिलेंगे। इसलिए आपके लिए अत्यंत आवश्यक हो जाता है कि आप इनको पहले करें, ताकि आपको पहले ही काफ़ी सारे क्वेश्चन करने से आपको जब एग्ज़ाम दोगे तो आपकी एक तो एक्यूरेसी बढ़ेगी, आप सही ज़्यादा कर पाएंगे, एक आपकी स्पीड बढ़ेगी, आप जल्दी कर पाएंगे। इसके अलावा आपकी जो सब्जेक्ट है उस पर आपकी पकड़ बनेगी एवं आपके जो सब्जेक्ट है उसका आप क्वेश्चन आंसर करने से आपके उस पर भी पकड़ मजबूत होगी और आप वह जो टॉपिक है उसको अच्छे से कर पाएंगे। एवं एग्ज़ाम जब देने जाओगे तब आपको पेपर ज़्यादा सोल्व करने में समस्या होगी नहीं, क्योंकि आप पहले ही इतने सारे क्वेश्चन कर चुके होते हैं कि आपको फिर वहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में दिक्कत नहीं होती। मल्टी चॉइस क्वेश्चन होता है उसको आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कह सकते हो। ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन होते हैं उन्हें ही मल्टी चॉइस क्वेश्चन कहते हैं। एम सी क्यू से सफलता की संभावना कितने प्रतिशत बढ़ जाती है? तो दोस्तों एम सी क्यू से शत प्रतिशत संभावना जो होती है वह बढ़ जाती है। एक्चुअल होता क्या है कि जब हम पेपर दे के आते हैं, सबके साथ हुआ है, जिस जिस भाई बहन ने जो भी कभी ओ एम आर सीट भरी है, तो आप जब ओ एम आर सीट भरते हो तब आप चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आप गलत करके आते हैं, सब गलत करके आते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उन क्वेश्चन को अटेंड ही नहीं कर पाते, क्योंकि समय कम मिलता है, हमारे पास टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता। इसलिए एक क्वेश्चन ही सिलेक्शन का कराना या नहीं कराना तय करता है। इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि जो पेपर हम करके आए उसमें हम सारे क्वेश्चन अटेंड करें, जो पेपर हम करके आए उसमें एक्यूरेसी हो, जो पेपर हम जो क्वेश्चन हमने सोल्व किया है उसके अंदर हमारा सही रहे। तो इस प्रकार देखा जाए तो अगर एक पर्सन से ही सिलेक्शन वह अनसेलेक्ट रहना होता है तो आप इसकी वैल्यू उस इंसान से पूछ सकते हो जो एक नंबर से, आधे नंबर से या पॉइंटों से रहता है, तो वहाँ पे इसकी बड़ी अत्यंत आवश्यकता पड़ती है। और वहाँ पे आप अगर एम सी क्यू ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व करके जाते हो तो आपके जो है पेपर में जो सिलेक्शन होने की संभावना है वो ज़्यादा हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों जो आपका सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट आपने कितना कवर किया है, उस सब्जेक्ट में आपके कौन सा टॉपिक अच्छे से कवर हुआ है, कौन सा टॉपिक अच्छे से कवर नहीं हुआ है और किस टॉपिक में कितनी मेहनत करने की आवश्यकता है, उससे भी फ़र्क पड़ता है। इसके अलावा तीसरा बात महत्वपूर्ण होती है दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम पढ़ तो लेते हैं लेकिन कोई टॉपिक ऐसा होता है जो हम पूरी तरह पढ़ नहीं पाते, या कुछ टॉपिक सिलेबस लंबा होने की वजह से छूट जाते हैं। तो जब सिलेबस छूट जाता है तो हमें समय नहीं मिलता, तो हम एम सी क्यू पढ़ के भी उस टॉपिक को कवर करने का प्रयास करते हैं, ताकि जो हमारे वो टॉपिक है वो कुछ तो हमें मदद करे। नहीं मामा होना से काना मामा होना ज़्यादा बेहतर होता है। इसलिए अगर टॉपिक नहीं पढ़ा और उसके हमने एम सी क्यू पढ़े हैं तो भी हमारे बहुत मददगार साबित होते हैं। इसलिए ये भी एक अच्छी इसकी संभावना रहती है। I S व आर एस की तैयारी करने वाले क्यों एवं कितना एम सी क्यू पढ़ते हैं? तो दोस्तों I S व आर एस की तैयारी करने वाले लोग जो है क्यों पढ़ते हैं, इस चीज़ का मैं जवाब देता हूं दोस्तों। तो I S R S की जो तैयारी करने वाले होते हैं दोस्तों, वो स्मार्ट लोग प्री मेंस व इंटरव्यू की तैयारी साथ ही करते हैं, वो अलग अलग फेज़ में तैयारी नहीं करते। प्री मेंस व इंटरव्यू की तैयारी जब साथ में करते हैं तो फिर उन्हें फैक्चुअल डाटा जो होता है उस पर उतनी ज़्यादा पकड़ नहीं हो पाती, क्योंकि बहुत वाइड सिलेबस होता है और उस सारे वाइड सिलेबस को कवर करना बड़ा टफ काम रहता है। इसलिए जो स्मार्ट लोग होते हैं वो इस चीज़ का प्रयोग करते हैं एवं ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यू को सोल्व करने का प्रयास करते हैं, ताकि जो फैक्चुअल डाटा है उस पर उनकी पकड़ बने और जो उनकी एक्यूरेसी है वो बढ़े। इसलिए आप मानोगे नहीं, दस हज़ार से भी ज़्यादा, दस से बीस हज़ार से भी ज़्यादा लोग जो है वो एम सी क्यू पढ़ते हैं, यानी बीस बीस हज़ार एम सी क्यू पढ़ते हैं, जिससे उनका जो प्रीलिम्स होता है बहुत इजी वे में क्लियर हो जाता है, बहुत आसानी से वो प्रीलिम्स पास कर लेते हैं। ये उनकी सफलता प्रीलिम्स पास करने की बहुत ही बड़ा अचूक निशाना व रामबाण इलाज है, ताकि उनके जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन वो पढ़ेंगे तो उनके उसमें से क्वेश्चन बैठ जाते हैं। इसकी वजह से उनका जो प्रीलिम्स है बहुत आसानी से पास हो जाता है। हालांकि वो इतनी मेहनत करते हैं, बारह बारह तेरह तेरह अठारह अठारह घंटे पढ़ने वाले लोग भी है, लेकिन फिर भी दोस्तों फैक्चुअल डाटा पढ़ने के लिए बड़ी तैयारियों के अंदर जिसमें प्री मेंस हो यानी रिटन एग्जाम होता है, प्री मेंस में भी रिटन एग्जाम की बात कर रहा हूँ दोस्तों मैं, तो जिसमें रिटन एग्जाम होता है, जिसमें डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है, उसके अंदर जो है यू पी एस सी के अंदर तो फैक्चुअल डाटा कम पूछा जाता है, जबकि आर पी एस सी में ज़्यादा पूछा जाता है। इसलिए उन लोगों को जो फैक्चुअल डाटा पढ़ने के लिए एम सी क्यू ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व करने पड़ते हैं। और आप उनके इंटरव्यू भी देख सकते हो, तो वो आपको बताएंगे कि कितने एम सी क्यू सोल्व किए उन्होंने और एम सी क्यू से उनको क्या बेनिफिट हुआ। अब बात करते हैं दोस्तों R P S C first grade एवं रीट के लिए। दोस्तों वैसे तो मैंने मोटी मोटी बातें ऊपर बता दी है, फिर भी मैं बता देता हूँ। जो भी मेरे भाई बहन R P S C first grade व REET दो हज़ार उन्नीस की तैयारी कर रहे हैं उनको मैं कह देता हूँ, आप टॉपिक वाइज एम सी क्यू पढ़ो, ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यू पढ़ो। एम सी क्यू पढ़ने से आपको बड़ा बेनिफिट होगा। मैं पर्सनली आपको ये रिकमेंड करता हूँ कि जितना एम सी क्यू हो हो सके आप पढ़ो। आपने टॉपिक पढ़ा, उसके बाद जितने ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यू आप पढ़ो, एम सी क्यू पढ़ने से आपको बड़ा बेनिफिट होगा। और जो एम सी क्यू है वो सुलभता से उपलब्ध भी हो जाता है। इसलिए आप अगर सिलेक्शन चाहते हो, अगर आप ये चाहते हो कि आपका सिलेक्शन हो दोनों जगह, तो अधिक से अधिक एम सी क्यू पढ़ो। एम सी क्यू में आपके जो एरर आते हैं उन एरर को सही करो और जो गलतियां आप कर रहे हो उन गलतियों को आप उस क्वेश्चन को आप दोहराएं, उस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से आप रिवाइज़ करें और उस क्वेश्चन को याद करें, ताकि आपको अगर वो क्वेश्चन आता है तो समस्याओं का सामना नहीं करना पड़े। इसलिए ये महत्वपूर्ण है। पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों के लिए महत्वपूर्ण है और साइकोलॉजी के लिए भी उतना ही महत्वपूर्ण है, शैक्षिक प्रबंधन के लिए भी महत्वपूर्ण ही है, क्योंकि सब सब्जेक्ट के आपको एम सी क्यू पढ़ने हैं। कोई सब्जेक्ट पे आपका अगर कम पकड़ है तो उस पर ज़्यादा फोकस करें, उस पर ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यू सोल्व करें ताकि आपको फ़ायदा मिले। कहाँ से वह कितने एम सी क्यू पढ़े, तो दोस्तों सबसे पहले आप जिस भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो उसके जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर हैं उनको आप डाउनलोड करो, उन सारे क्वेश्चन पेपर को आप सोल्व आउट करो। उसके अलावा मार्केट में बहुत सारे एम सी क्यू उपलब्ध हैं, वहाँ से पढ़ो। अगर आप एन सी ई आर टी व राजस्थान बोर्ड की किताब पढ़ रहे हैं तो उनके पीछे भी पाँच पाँच छः छः एम सी क्यू आ रहे हैं, तो उन एम सी क्यू को भी आप पढ़ सकते हैं ताकि आपके वो सारे ऑफिशियल किताब है वहाँ से हो जाए। एवं जो मार्केट में अलग अलग एम सी क्यू उपलब्ध है उनको पढ़ें। मार्केट में ऐसी एम सी क्यू भी उपलब्ध है जो आपको सारे ओल्ड पेपर एक साथ उपलब्ध करवा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों फर्स्ट ग्रेड की साइकोलॉजी के लिए हमने एम सी क्यू के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप वहां जाके भी एम सी क्यू देख सकते हैं। दोस्तों एम सी क्यू देखो और एम सी क्यू के आंसर देने का प्रयास करो। गलत होना बुरा नहीं है, नहीं याद करने के बजाय तो आप ज़्यादा से ज़्यादा उत्तर दो। एक महत्वपूर्ण और बात बताता हूँ दोस्तों, मैं एक ज़िंदगी में हमेशा याद रखना, अगर आप गलत आंसर देते हो, अगर आपको कोई आदमी करेक्ट करता है कि भाई आपका ये आंसर गलत है, ये आंसर सही होगा, तो उस आंसर को आप जीवन में कभी भूलोगे नहीं। ये आपकी याद रखने का अच्छा तरीका है। एक एम सी क्यू का और मैं बहुत फॉर्मल तरीका बताता हूँ। अगर दो रूम एक दो या तीन स्टूडेंट एक रूम में रहते हैं तो क्वेश्चन एक दूसरे से पूछें, एक दूसरे से क्वेश्चन का आदान प्रदान करें, उससे भी वही एक एम सी क्यू का ही पार्ट है। तो वहाँ पे भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा करेक्ट होने का अवसर मिलेगा एवं आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपकी तैयारी का आप रख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तैयारी होगी। और दो स्मार्ट स्टूडेंट्स की ये खास पहचान होती है कि वो क्वेश्चन एक दूसरे को पूछते रहते हैं। कितने एम सी क्यू पढ़े, तो दोस्तों एज पर सिलेबस आपसे जितने एमसीक्यू संभव हो सके, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, जितने एमसीक्यू संभव हो सके उतने एमसीक्यू पढ़ो और उतने एमसीक्यू सोल्व करो, जिससे आपकी सफलता की संभावनाएं बढ़ें। तो दोस्तों आपने ये वीडियो देखा, इसके लिए आपका धन्यवाद। और अन्य वीडियो के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देखें, साथ ही चैनल के साथ बने रहे। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।